कहते हैं पॉस्ट सेक्टर और खासकर महिलाएं मतदान में पीछे रह जाती है लेकिन इस वक्त मैं तमाम उन शेहरी महिलाओं के बीच में मौझूद हूँ जो आज राजिनेतिक चर्चा के लिए यहां पर आई हैं और जान लेते हैं और रैपिड फायर एक तरह से मैं यहां क कि क्या कहती है फरीदाबाद के पॉस्ट सेक्टर की महिलाएं और किसका जादू चलेगा इस बार मतदान के समय क्या नमें आपका रैपिट फायर क्या लगता है आपको फरीदाबाद विदान सभाव विपल गया लखन सिंगला कॉंग्रस वीजेपी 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 क्योंकि को क्या मतर्что है काम कर सकते हमारा हमारा तो शुरू से भीजेपी कोई वोट है क्या राधान कुम्कुन है ग्लींट और में जो कुछ और और महिला हैं पूछ लेती हूं मैं जल्दी से क्या ना मैं आंकी नाम बचा दिती जैया कुमार जी क्या लग रहा है इस बार फरीदाबाद की हवा कॉंग्रेस या बीजेपी बीजेपी पका बीजेपी मेरा नाम पदमा जैन है और विपल गोईल जी को बोड़ते है क्यों क्यूंग्यां बीजेटर नाम पॉपंग्याटी से करेंगे तो उसमें विपन गोईल जी ने बहुत काम किया था उम्मीद करते कि महिलाओं की सुरक्षा के लिए वो काम करें यह उन्मीड जी वकील भी है निश्चित तो पर जो है अपना ओपीणियफ आंटी क्या ल तो पीछे काम किया उसका जोस है अब भूलों कोई भी बोल दीजे बता दीजे वोट सब को देना है वह देंगे जुरू देंगे वोट लेकर जो काम करेंगे उसको बोस्ते विल्कुल रिट्टु या लग रहा है परीदाबाद ने लखन सिंग्ला विपल गया है बीजेपी पूल काम का फूल क्या कमल खिलाएंगे या हाथ का सहरा रहेगा बीजेपी हमेशा जीता जीता रहेगा जाना में आटी अपका मेरा नाम उश्या गुपता है और मैं चाहते हुआ है विपल गया जी को हमारे सेक्टर से बहुत हार्वारी क्या नाम है आपका शिका आप चलिए और और एक बार मैं बीच में से ले लेती हुए यहां से आरही हो आंटी मैं आपके पास भी आ रही हो और देखे रुचना बड़ा रोचक है और आप क्या लग रहा है फरीदाबाद में पॉंग्रेस या बीजेपी विपल गयल यह लखन सिंग्ला क्या चाहिए विपल गयल बीजेपी अच्छा यह पटका यहीं पहना है या फिर वैसे ऐसा तो नहीं है विपल गयल के कट्टर समर्था को यहां के रही जाइंट है नहीं समर्था के विल्कुल बिल्कुल क्या नाम है परीदाबाद में क्या लग रहा है इस बार फिर बीजेपी यह कॉंग्रेस लिपल गयल यह लखन सिंग्ला अच्छा आँटी आपने तो पिछले 2014 भी देखा होगा का माम किये विपल गयल ने बड़े लोग बोल रहे हैं तारी दोयल ही बेस्ट केंडिडेट है नहीं बिल्कुल ठीक है रही है हमारे तो पडोस में जो मैत्री पाक है वो इनीका डिवेल्प करवाया हुआ है कम्यूनिटी सेंटर के लिए भी नहीं बहुत पैसा दिया था उस टाइम डिवेलप करने के लिए रोड का काम बहुत हुआ है और सबसे बड़ी बात है ये हमारे स्टूडेंट रह चुके हैं हमारे देया भारत को शिरक्षित रखना भी बिल्कुल देश की बात लोग पापा में लोगों ने इसलिए वोट दालते हो तो क्या दिमाग में चलेगा वीजेपी कॉंग्रेस क्या बिजेपी कॉंग्रेस लखन सिंगा वीपल गोयल दो कंडिडेट मुकाबला है आपको भी आपका क्या उपिनियन है ऐसा कुछ भी नहीं विपल गोई चीक है और और दो-चार लोगों से मैं और पूछ लेती हूं क्योंकि रेंडम कोई यू ना कहेगी शायद बायस जा क्योंकि देके 14 के अलग-अलग एरियास से यह लोग आय हुए है और राजनीती में सक्षिबट घृट की बात आती है जब बात होती है तो स्मृति राणी के भाशन को भी लोग घ्र्वाण को सुनते हैं तो ऐसे में महिलाओं की भागीदारी लगाथार बढ़ रही है क्या नामे आपका रविदाबाद विदहांसाबाद सेक्टर चौदा क्या माहल लग रहा है आपको विपल गोल बड़ा हो रहा है क्या चौदा में ऐसा क्या उन्हों ने किया जो मैला है तो बहुत जल्दी से नहीं आती है किसी चीज के लिए बोलने के लिए यही रिजन तो है कि सब विपल गोल बोल रहे हैं वह एक्स्पिरेंस कर चुके है कि मौरा उप्ड़ स्टोडी यह है कि हमी नरुनी कोई होना चाहिए बिल्कुल और और भी ले ले लेते हैं दो चार लोगों को क्या नाम है आपका प्रियंका का लग रहा है इस बाले कि मैं त हमें आता है कर दो लुकल देंके ते वह वोत और फॉल्ड गोहल कंबिनेशन लगता हैं आपको लगता की बेचे सब्बर वकोंटियर कंग्रेस को जा रहा है तर्ग यह उत्यभी की तरव जा रही है जाना तर लोग वीजेपी को फॉलो करें हैं उनको सब को इमांदार नेता चाहिए तो देखिए सुना आपने मैंने कई महिलाओं से बात की और अब लोग जो है एक नाम विपल गोयल का ले रहे हैं हाला कि मतदान के दिन पता लगेगा कि लोग आखिर क्या सोचते हैं क्या चाते हैं मैला हैं किसके पक्ष में मद्दान करते हैं लेकिन अगर वर्तमान की बात की जाए तो कहीं न कहीं कॉंग्रेस प्रत्याशी लखन सिंगला पर विपल गोयल काई गुना भारी प्रत्याशी के रूप में नजर आ रहे हैं कैमरा परतन शिवम के साथ जादा शेयर करें धन्यवाद